नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ajayastromoneyguru पर, जहां हम लाते हैं ताज़ा अपडेट्स और एडवांस्ड एनालिसिस विभिन्न कमोडिटी मार्केट से। आज हम बात करेंगे Solapur pulse market की, जहां दालों की कीमतों में कुछ महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिले हैं। आज 22 अक्टूबर को Solapur pulse market में तूर और उड़द की कीमतों में उछाल देखा गया है, जबकि चना की कीमतें स्थिर बनी रहीं। तूर की कीमतें। आज तूर की गुलाबी किस्म की कीमतों में 150 रुपये की बढ़ोतरी हुई है, जिससे यह 9,500 रुपये से 10,150 रुपये प्रति क्विंटल के दायरे में कारोबार कर रही है। सामान्य गुणवत्ता वाली तूर की कीमतें भी स्थिर बनी हुई हैं और 9,100 रुपये से 9,500 रुपये प्रति क्विंटल के दायरे में हैं। आज बाजार में कुल तीन ट्रक तूर की आवक हुई है, जो पिछले दिन की तुलना में समान है। चना की कीमतें। मिल गुणवत्ता वाली चना की कीमतें स्थिर रही हैं, जो 6,500 रुपये से 7,200 रुपये प्रति क्विंटल के दायरे में कारोबार कर रही हैं। इसी प्रकार अन्नागिरी चना की कीमतें भी 6,700 रुपये से 7,350 रुपये प्रति क्विंटल के बीच स्थिर रही हैं। आज बाजार में दो ट्रक चना की आवक हुई है, जो पिछले दिन के बराबर है। उड़द की कीमतें। उड़द की कीमतों में आज 100 रुपये की बढ़ोतरी देखी गई है, जिससे ये 6,100 रुपये से 8,400 रुपये प्रति क्विंटल के दायरे में पहुंच गई है। आज कुल तीन ट्रक उड़द की आवक हुई है, जबकि पिछले दिन आठ ट्रक की आवक दर्ज की गई थी। मूंग की कीमतें। नई मूंग की कीमतों में आज कोई बदलाव नहीं देखा गया है। ये 7,200 रुपये से 7,900 रुपये प्रति क्विंटल के दायरे में बनी रही। आज मूंग की कोई आवक नहीं हुई है। आगे भी हम आपको ऐसे ही महत्वपूर्ण मार्केट अपडेट्स और विश्लेषण देते रहेंगे, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।